हेलो दोस्तों आपके मेरे चैनल पर स्वागत है मैं डॉक्टर रिखा सिना आज आपको इंसुमेनिया के बारे में बताऊंगी अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो लाइक से रहां सिस्क्राइब ज़रूर कर दीजिएगा वेल एकन घंटी को दबा दीजिएगा ताकि आके अगर नोटिफिकेशन मिलती रहे तो चलिए शुरूर करते हैं इसकी पाली मेडिसीन है पैसी फलोडा क्यूँ दो बार आपका पानी में बेस बूंद ले अगर आपको निंद नहीं आती है और गहरी निंद में भी रहते हैं तो ये बहुत ही अच्छी मेडिसीन है इसे आप ले इसकी दूसरी मेडिसीन है कॉफिया कुरूटा दूसरो ये कॉफिय से बनने वाली दवा है दिमाग रेस्ट नहीं करता है दिमाग में काम को लेकर बहुत जादा ही परिसानी होती है काम में मन नहीं लगता है ये इस की लक्षन है यह दवा आप दो टैम लीजिए दो ट्रॉप करके बहुत ही अच्छी मेडिसीन है इसकी तिसरी मेडिसीन है एक्यो लीजिया वेलगेरिस थर्टी बुमन के लिए यह मेडिसीन महिलाओं के लिए है जैसे दिन रत बहुत ही सोचती है चिर्चिरापन रहता है बेट पे लेटने के बाद भी सोचते रहती है क्या होगा क्या नहीं होगा डर्मन में बना रहता है तो इसके लिए अक्यो लीजिया वेलगेरिस बहुत ही अच्छी मेडिसीन है इसे आप दो टैम तिन ड्रोप करके लिजिये कभी अच्छी मेडिसीन है इसकी चौंती मेडिसीन है इगनेसिया दूसर दो ड्रोप ओल्ली नाइट में लेना है इसका सिम्टम से कुछ ऐसा होना कोई सदमा लगना या डिप्रेशन में चले जाना रात भर एक ही बात को बार बार सोचना या दिमाग में बार बार घुमते रहना इसके लिए ये बहुत ही अच्छी मेडिसीन है इसकी पांचमी मेडिसीन है रेस्कूस रेमेडी 30 दो ड्रोप आप तिन टाइम पड़े लीजे इसकी लक्षन है हर वक्त एक ही बात को बार बार सोचना मांसी बिमारी को ठिक करता है काफी अच्छी मेडिसीन है आसा करते हूं आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर कर दीजेगा तब तक के लिए धन्यवाद